वीडियो देखने से पहले और चैनल पर कमेंट करने से पहले इसे सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकम को दबाना बिलुकुल ना भूलें दोस्तों में शावाद आपका बहुत-बहुत स्वगत करता हूँ और फ्रेंड आज आपको इस वीडियो में बनाओंगा कि एक पैनासोनिक के म्यूजिक सिस्टम के अलावा भी यानि की सोनी के या सैमसंग के म्यूजिक सिस्टम भी ब्लूटूफ सपोर्टेड बड़ी आसानी से बना सकते हैं दोस्तो सबसे पहले हमें जरुत पढ़ेगी एक ब्लूटूफ मॉडूल की इसके लिए मैं मिनी ब्लूटूफ मॉडूल का इस्तमार कर रहा हूं इसके लिए सबसे पहले हम इसकी आउटूट पिन को कनेक्ट कर देंगे तो इसमें आप देखिए मेरे पास दो पीन है जिसम बस में connector ग्राउंड बन जाएगी और एक left out में लग जाएगा और एक और out में connect हो जाएगी pin और मुजिक सिस्टम में इस pin को music port की pin के अंदर connect कर देंगे जैसे कि आप देख सकते हैं इसकी left right ground वाली pin को मैंने इसके music port से connect कर दी है अब हमें इसके अंदर 5V supply देनी है क्योंकि यह 5V supply पर वर्क करेगा तो इसके लिए अब हमें इसके motherboard से 5V supply को हंट करना पड़ेगा तो या तो आप जो जादा voltage है जैसे कि 15V या 12V इस new system के अंदर है उसको आप step down करके 78.05 की मदद से regulate करके इस Bluetooth module के अंदर दे सकते हैं या फिर अगर इसके अंदर कोई 5V supply बन रही है तो ट्रेट उस power supply का इस्तमाल कर सकते हैं आप तो अब हम देखना शुरू करते हैं कि इसके अंदर से कहां से कौन-कौन सी voltage मिल रही है तो जहां पर मैंने connect किया है वहां पर आपको एक बार दिखा देता हूं वहां पर 5V supply मिल रही है यह देखिए जहां पर मैंने Bluetooth module को connect कर रखा है यहां पर 5V की supply मिल रही है और मैं आपको चेक करके भी दिखा देता हूं इसमें जब भी आप अपना music system को चलाएंगे तो आपको music port में pin को connect करना पड़ेगा और अगर आप इसके अनरे music port में pin को connect नहीं करेंगे तो आपका music नहीं बजेगा इसके अनरे music नहीं बजेगा तो फ्रेंड अगर आपको इस वीडियो मारे अच्छी लगी प्लीज वीडियो को शेर करें लाइक करें दोस्तों आपको मारे चैनल से जूड़ेना चाते हैं तो इक अम्माल की वीडियो अपने email पर मेरसीज पर रसीप करना चाते हैं